हेलो स्टूडेंट्स, ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो अभी HTET का एग्ज़ाम देने वाले हैं। 2021 में जो HTET का एग्ज़ाम हुआ था उसमें पीजीटी हिस्ट्री का जो एग्ज़ाम था उसमें कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे ये आप इस वीडियो में देख सकते हैं। 90 तक जो क्वेश्चन है वो जनरल क्वेश्चन है जो सभी सब्जेक्ट्स के लिए कॉमन होते हैं। क्वेश्चन 91 से हिस्ट्री के क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 91 है, कौन से खलीफा हिजरी सन की स्थापना से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है सेकंड, उमर। क्वेश्चन 92 है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, अभिकथन ए व तर्क आर. ए है 1917 की बोल्शेविक क्रांति को मानव सभ्यता में मील का पत्थर माना जाता है और इसका तर्क है मानव समाज पर इसका असर वैश्विक था, जिसने सभी प्रकार की असमानताओं के खिलाफ आवाज़ उठाने और लड़ने की शोषित व वंचित जनता को प्रोत्साहित किया। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है फर्स्ट। ए और आर ये दोनों स्टेटमेंट ट्रू है और जो ए की सही व्याख्या है वो आर है। क्वेश्चन 93 है, संघ लोक सेवा आयोग की सिफारिश किसने की? इसका करेक्ट आंसर है थर्ड, भारत शासन अधिनियम 1935। क्वेश्चन 94 है, 1916 में बम्बई स्थित प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए कौन सा व्यक्ति जिम्मेदार था? तो ये है डी के कर्वे। नेक्स्ट है, आरंभिक होमोसेपियंस के प्रमाण प्राप्त हुए हैं, ये प्राप्त हुए हैं अफ्रीका से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेटजेल ने किस पोप के कार्यकाल में क्षमा पत्रों की बिक्री की? तो इसका करेक्ट आंसर है फोर्थ, लियो। नेक्स्ट है, क्रांति के दौरान निम्नलिखित में से किन्हें फ्रांस में कन्वेंशन ने लागू करवाया? इसका करेक्ट आंसर होगा सेकंड और थर्ड, सान कुलात और सीतोयेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सेना को दशमलव प्रणाली पर गठित किया? तो ये किया था चंगेज खान ने। नेक्स्ट है, मानव इतिहास में सबसे पुरातन कानून संहिता किसके द्वारा दी गई थी? ये दी गई थी हम्मुराबी के द्वारा। नेक्स्ट है, फ्रांसीसियों की सहायता से 1765 में आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना हुई थी, ये हुई थी डिंडीगुल में। नेक्स्ट क्वेश्चन में दो स्टेटमेंट दी हुई है, बताना है कौन सी स्टेटमेंट सही है। फर्स्ट है, 1948 में भारत सरकार ने एक समिति जेवीपी जिसमें जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल तथा पट्टाभी सीतारमैया सम्मिलित थे, भाषाई राज्यों के मुद्दे के परीक्षण हेतु गठित की। सेकंड स्टेटमेंट है, समिति ने भाषाई आधार पर राज्यों के गठन के विरुद्ध संस्तुति दी।
तो इसमें जो सेकंड स्टेटमेंट है वो सत्य है, वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात निम्नलिखित में से कौन नेपाल चला गया? तो नेपाल चले गए थे नाना साहिब। ये जो आंसर है ये ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, हेनरी कोर्ट ने किस पद्धति का आविष्कार किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है आलोड़न भट्टी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो फर्स्ट है वो सुमेलित नहीं है, बाकी प्रफुल्ल चाकी ये है मुजफ्फरपुर बम कांड 1908, अशफाक उल्ला खां इनका संबंध है काकोरी षड्यंत्र से, और सुखदेव इनका है लाहौर षड्यंत्र केस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलेक्जेंडर करेंस्की था, तो ये था अक्टूबर क्रांति से पूर्व रूस की अस्थायी सरकार का प्रमुख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज पार्टी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें ए है, स्वराज पार्टी का गठन काकीनाडा कांग्रेस अधिवेशन के दौरान हुआ था, और बी है, सी आर दास व मोतीलाल नेहरू ने 1919 एक्ट के तहत विधान परिषदों में प्रवेश की वकालत की थी, जबकि सी राजगोपालाचारी व उनके समर्थकों ने इसका विरोध किया था। ये दो स्टेटमेंट दी हुई है, तो इनमें से आंसर की के अकॉर्डिंग जो बी है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया का प्रारंभिक लेखन प्राप्त हुआ है। ये प्राप्त हुआ है मिट्टी की तख्तियों पर। गुटेनबर्ग ने प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार यूरोप में किस स्थान पर किया? ये किया मेन में। निम्नांकित स्वतंत्रता सेनानियों में से इंग्लैंड में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने की? ये की थी श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। अंग्रेजों के विरुद्ध खासी विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? ये किया था तिरोत सिंह ने। निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक आविष्कारकर्ता औद्योगिक क्रांति के दौरान कृषि क्षेत्र में हुए परिवर्तन से संबंधित नहीं है? तो रॉबर्ट फुलटन ये संबंधित नहीं है। वहाबी आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या था? इसका प्रमुख उद्देश्य था इस्लाम का शुद्धिकरण। नेक्स्ट है, एनेबलिंग एक्ट 1933 क्या था? ये था, इस एक्ट ने हिटलर को अधिनायकवादी शक्तियां प्रदान की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वदेशी एवं स्वराज पर प्रस्ताव पारित किए गए थे? ये किए गए थे कलकत्ता अधिवेशन 1906 में।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन मानववाद के लिए सत्य नहीं है? तो इसमें जो फोर्थ है वो सत्य नहीं है। मानववाद ने समाज से सभी प्रकार के शोषण का अंत कर दिया। बाकी तीन है जो वो सही है। मानववाद मनुष्य केंद्रित दर्शन है। यूरोप में पुनर्जागरण ने मानववाद व तर्क को जन्म दिया। मानववाद को शेक्सपियर के साहित्य में अभिव्यक्ति मिली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन 1876 में स्थापित इंडियन एसोसिएशन का संस्थापक सदस्य था? तो ये था आनंद मोहन बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बनी गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद का सदस्य नहीं था? तो हाइड इसके सदस्य नहीं थे। क्लेवरिंग, मोनसन और बोरवेल ये इसके सदस्य थे। नेक्स्ट है, इस्लाम के संदर्भ में तफसीर से आप क्या समझते हैं? तो इसका मीनिंग है पैगंबर की कथनी व करनी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने नदिया जिले के गोविंदपुर ग्राम में नील आंदोलन आरंभ किया? ये किया था दिगंबर विश्वास व विष्णु विश्वास ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित साइमन कमीशन के सदस्यों में से किसे उदारवादी माना जाता था? ये माना जाता है सर जॉन। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसमें जो थर्ड है वो सुमेलित नहीं है। बाकी मोहनजोदड़ो नर्तकी, धोलावीरा साइन बोर्ड और शार्तुदई ऊँट ये सुमेलित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो पद दिए हुए हैं और विभाग दिए हुए हैं। मीर बहर ये संबंधित है नौसेना व नदी परिवहन प्रभारी। मीर बख्शी ये संबंधित है सैन्य विभाग प्रभारी। मीर समन ये है शाही घराना प्रभारी। और मीर आतिश ये है तोपखाना प्रभारी। परंपरा के अनुसार जैन मत की प्रथम साध्वी किसे माना जाता है? ये माना जाता है चंदना को। नेक्स्ट है, मुगल जागीरदारी प्रथा के विषय पर निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए है, औरंगजेब के शासन के अंतिम वर्षों के दौरान मुगल प्रशासनिक ढांचे को जागीरदारी संकट का सामना करना पड़ा। बी है, जागीरदारों की सीमित संख्या थी लेकिन मनसबदारों की असीमित संख्या थी। तो इसमें ए और बी ये दोनों ही स्टेटमेंट ट्रू है, दोनों ही सत्य हैं।
नेक्स्ट है, पुनर्भू शब्द प्रयुक्त होता था, ये होता था पुनर्विवाहित स्त्रियों के लिए। नेक्स्ट है, भारत में सोहन संस्कृति किस युग से संबंधित है? ये संबंधित है निम्न पुरापाषाण काल से। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीवान खैरात की स्थापना किसने की? ये की थी फिरोज तुगलक ने। हड़प्पा शहर के उत्खनन में प्राप्त आर थर्टी सेवन क्या है? तो आर थर्टी सेवन है कब्रिस्तान। पातिमोक्ष क्या था? ये था बौद्ध भिक्षुओं के लिए संघ अनुशासन की संहिता। नेक्स्ट है, किस मुगल शासक ने वैष्णव संत गोसाई गोसाई जदरूप से भेंट की? ये की थी जहांगीर ने। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें जो फर्स्ट है वो सही नहीं है, बाकी सेकंड, थर्ड और फोर्थ है वो सही है। वहाबी आंदोलन एवं तारीखे मुहम्मदिया आंदोलन दोनों शाह वली उल्लाह के उपदेशों से प्रभावित थे। वहाबी एवं तारीखे मुहम्मदिया आंदोलन के संस्थापक क्रमशः ब्रिटिश एवं सिखों के विरुद्ध कार्यवाहियों में मारे गए थे। और फर्स्ट वहाबी आंदोलन एक पुनरुत्थानवादी आंदोलन था भारत में, जिसकी स्थापना सैयद अहमद रायबरेली द्वारा की गई थी। इसमें जो फोर्थ स्टेटमेंट है वो सही नहीं है, फर्स्ट, सेकंड और जो थर्ड है वो सही है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसमें जो फोर्थ है वो सुमेलित नहीं है। फर्स्ट कल्प सूत्र भद्रबाहु, विशुद्धिमग्ग बुद्धघोष और परिशिष्ट पर्वन हेमचंद्र, ये सुमेलित है। निम्नलिखित में से किसने विजयनगर राज्य पर लिखा है? तो विजयनगर राज्य पर अफनासी निकितिन, फर्नाओ नुनिज और निकोलो कोंटी, इन तीनों ने ही लिखा है। इसका करेक्ट आंसर है फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवाब मीर कासिम और ईस्ट इंडिया कंपनी के मध्य विवाद के कारण थे। तो इसके विवाद के कारण है, इसका आंसर है फर्स्ट, अपने निजी व्यापार के लिए कंपनी के कर्मचारियों द्वारा दस्तक का दुरुपयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालीकोटा युद्ध 1565 में हुआ था। उस समय विजयनगर साम्राज्य की वास्तविक शक्तियाँ किसके हाथ में थी? ये थी राम राय के हाथ में।
नेक्स्ट है, उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किसने किया? तो ये किया था फैजी दारा शिकोह ने। इसका करेक्ट आंसर है थर्ड, उपनिषदों का फारसी में अनुवाद दारा शिकोह ने किया था। नेक्स्ट है, कंकाली टीला की मूर्तियां प्रमुखतः किस धार्मिक संप्रदाय की है? तो ये है जैन संप्रदाय की। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे उत्तर सल्तनत काल में शिराज ए हिंद कहा जाता था? ये कहा जाता था जौनपुर को। निम्नलिखित में से कौन तुर्कान ए चहलगनी का सदस्य नहीं था? तो ये नहीं था इमाम इमादुद्दीन रेहान। नेक्स्ट है, बर्मा व सिंघल द्वीप के साथ व्यापार हेतु मौर्य काल का प्रमुख बंदरगाह था। ये था ताम्रलिप्ति। नेक्स्ट है, भारतीय उपमहाद्वीप में चावल की खेती के सबसे पुरातन प्रमाण निम्नलिखित में से कहाँ से प्राप्त हुए हैं? ये प्राप्त हुए हैं कोल्डी हवा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुतुहत ए आलमगीरी के रचयिता कौन थे? इसके रचयिता थे ईश्वरदास नागर। निम्नलिखित में से कौन सा नवपाषाणिक स्थल राख के टीले के लिए जाना जाता है? ये जाना जाता है पल्लवाय पल्लवाय को। नेक्स्ट में मैच करना है फर्स्ट को सेकंड से। विदेह ये मैच होगा सेकंड मिथिला से। मौर्य ये है पिप पिपलिवन लिविन से। और जो मल्ल है ये संबंधित है पावा व कुशीनारा से। और शाक्य ये संबंधित है कपिलवस्तु से। किस शासक ने पट्टा व कबूलियत को भूमि बंदोबस्त में प्रस्तावित किया? इसका करेक्ट आंसर है थर्ड, शेरशाह सूरी ने। नेक्स्ट सुमेलित करने हैं, एक तरफ वंश दिए हुए हैं और दूसरी तरफ राज्य दिए हुए हैं। तो आदिल शाही ये संबंधित है बीजापुर से, कुतुब शाही ये संबंधित है गोलकुंडा गोलकोंडा से, इमाद शाही ये संबंधित है बरार से और निजाम शाही ये संबंधित है अहमदनगर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रसव पूर्व का संस्कार नहीं है? तो इसमें जो अन्नप्राशन है ये प्रसव पूर्व का संस्कार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर के दरबार का कौन सा चित्रकार उत्कृष्ट प्राकृतिक चित्रकारी के लिए जाना जाता था जिसे नादिर अल अस्त्र की उपाधि दी गई थी? तो ये है मंसूर। ऋग्वेद में कौन सा ब्राह्मण संबंधित है? तो ऋग्वेद से को कौशितकी ब्राह्मण संबंधित है।
नेक्स्ट है, किस मध्यपाषाणकालीन स्थल से मृतकों के कपाल को साभिप्राय पूर्वक खंडित करने के अवशेष मिले हैं? ये मिले हैं लंघनाज से। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। यदि वीडियो हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and for more educational videos मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.